भाई मेरी सीएस रैंक माइनस होते जा रही है भाई, मुझे ग्रैंड मास्टर जाना है भाई। सामने की साइड हमेशा प्रो प्लेयर आते हैं यार, ऐसे कैसे रैंक पुश होगी, कुछ बताओ भाई प्लीज।
अभी बताता है भाई, अभी बताता है।
तो यार देखो, Free Fire में आ चुका है ओ बी थर्टी सेवन का अपडेट, है ना। और जब कभी भी अपडेट आता है ना गेम में, तो सभी के सभी प्लेयरों की सीएस रैंक के लिए विचारधारा एकदम से बदल जाती है। जैसे कि जो बंदा अपडेट से पहले खाना खाते खाते गेम खेल रहा होता था, वो तो भाई अपडेट के बाद गेम के बीच में पानी पीने के लिए भी नहीं रुकता, क्योंकि उसे रैंक माइनस होने का डर होता है। और Free Fire के रैंडम प्लेयरों के तो भाई क्या ही कहने, वो तो भाई हर राउंड में महंगी से महंगी गन लेकर जाते हैं और सामने वालों को दिवाली का गिफ्ट समझ कर दे आते हैं। तो इसीलिए आज की इस वीडियो के अंदर आपको सीएस रैंक पुश करने की ऐसी ऐसी ट्रिक पता चलने वाली है जो कि इस अपडेट के बाद आपको पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है। और साथ ही में इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक ऐसी सीक्रेट ट्रिक भी बताऊंगा जिससे कि भाई आपको कोई भी बंदा एक भी डैमेज नहीं दे पाएगा। और अगर वो वाली ट्रिक काम ना करे तो आप लोग सीधा सीधा चैनल को अनसब्सक्राइब करके जा सकते हो। और इस बार तो ये Free Fire वालों ने ये सीएस रैंक का मैप भी बदल दिया है, जिससे कि इस बार रैंक पुश करना और ज्यादा टफ हो गया है। तो इसीलिए अगर आप भी इसी गोल मटोल पृथ्वी पे रहते हो तो फटाफट से एक लाइक कर दो और जल्दी से सब्सक्राइब भी कर दो। चलते अपन वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखो, सबसे पहले ना आप मुझे कमेंट करके ये बताओ कि आप अभी तक सीएस रैंक में कौन सी रैंक तक पहुंचे हो, है ना, ताकि मुझे भी तो पता चले कि आप अभी तक कहां पे पहुंचे हो।
Okay.
तो इस बार तो आपको पता ही है कि भाई इस बार गेम में लोड आउट का सिस्टम भी आ चुका है सीएस रैंक में। तो जब लोड आउट आ ही गया है तो उसको हम लेकर भी जाएंगे। लेकिन बहुत लोग तो यहाँ पे भी गलती कर रहे हैं, क्योंकि सीएस रैंक में पहली बार लोड आउट आया है। तो मैं आपको बताता हूँ कि आपको हमेशा लोड आउट में क्या लेकर जाना है। तो या तो आप लोग सिंपली ऊपर वाले चार में से ये लेग पॉकेट को सिलेक्ट कर लेना, जिससे कि आप लोग हर राउंड में पांच छह ग्लू वॉल का यूज कर पाओगे। या फिर ये नीचे वाले स्लॉट में से आप लोग इस चिप को लगा लेना जिसका नाम है सीक्रेट क्लू। तो इससे क्या होगा कि आप जहां से गन वन खरीदते हो सीएस रैंक में, उसी के नीचे एक और सेक्शन ऐड हो जाएगा जिसका नाम होगा सीक्रेट बाजार। और इसके अंदर आपको तीन चार धांसू धांसू एबिलिटी देखने को मिलेगी, जिससे कि आपको बहुत ज्यादा एडवांटेज मिल जाएगा। जैसे कि इसमें एक एबिलिटी होती है जिसका नाम है क्विक ईपी कन्वर्जन, है ना। तो इससे होता क्या है कि आपकी जो ईपी होती है वो जल्दी जल्दी एचपी में कन्वर्ट हो जाती है। और सिर्फ आप ही की नहीं, आपके जितने भी टीममेट होते हैं उन सभी की ईपी जल्दी जल्दी एचपी में कन्वर्ट होगी अगर कोई एक बंदा भी इस चीज को खरीद लेगा, है ना। तो इसीलिए इसको आप लोग हमेशा सीएस रैंक में लेकर जाना। उसके बाद जो नेक्स्ट टिप है ना, वो है फर्स्ट राउंड के लिए। तो मैं फर्स्ट राउंड के लिए ये नहीं बोलूंगा कि भाई आप हमेशा यूएसपी टू ही लो या फिर जी एटीन लो, है ना। मैं आपको यही बोलना चाहूंगा कि भाई आप चाहे कितने भी बड़े नूब हो या फिर कितने भी बड़े प्रो क्यों ना हो, आप हमेशा फर्स्ट राउंड में एम पांच सौ ही लेना। और एम पांच सौ लेकर वन टैप की ट्राई मत करने लग जाना, आप बस जाना और थोड़ा सा कहीं पे छुप जाना, है ना, और वहां से एम पांच सौ से स्कोप इन स्कोप आउट करके मारना।
क्योंकि फर्स्ट राउंड में जो सभी के सभी लोग हैं वो ऐसे लड़ रहे होते हैं जैसे कि गली मोहल्ले में लोग लड़ाई करते हैं। मतलब कोई बगल में से यू एस पी चला रहा है तो कोई मुक्का चला रहा है, तो कोई वहां से जी एटीन चला रहा है, तो किसी को फरसा मिल गया वो फरसा चला रहा है, या फिर कोई ग्रेनेड मार रहा है। मतलब एक ही जगह पे पूरी की पूरी खिचड़ी सी बनाते हैं, है ना। तो उस टाइम पे अगर आप लोग उन बंदों को थोड़ी सी दूर जाके स्कोप इन स्कोप आउट करके मारोगे तो आप लोग गारंटीड एक दो किल तो निकाल ही लोगे। उसके बाद जो नेक्स्ट चीज है उसका नाम है कैरेक्टर कॉम्बिनेशन। तो भाई अगर आपको इस अपडेट में रैंक पुश करनी है ना, तो इस बार आप लोग के कैरेक्टर को गेम में बिल्कुल भी मत लेकर जाना, क्योंकि जो के कैरेक्टर की एबिलिटी है ना वही सेम एबिलिटी आपको ये चिप लगाने से भी मिल जाएगी, जिसके बारे में मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, जिसका नाम था क्विक ई पी कन्वर्जन। तो के कैरेक्टर को मत लेके जाना, आप सिंपली क्रोनो या फिर वुकोंग को लेकर चले आना। और इसके साथ साथ आप लोग चाहे जो मर्जी कैरेक्टर लगा लेना, बस आप लोग रफेल कैरेक्टर को जरूर जरूर लगाकर जाना, क्योंकि भाई ये रफेल को ना एकदम बवाल बना रखा है Free Fire वालों ने। क्योंकि अगर आप बिना रफेल के किसी को नॉक करोगे तो वो लगभग चालीस सेकंड तक नॉक पड़ा रहेगा, लेकिन अगर रफेल को लगाकर किसी को नॉक करोगे तो वो मात्र चार से पांच सेकंड में पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा, है ना। तो इसीलिए आप लोग रफेल को हमेशा लेकर जाना और के और डी जे लोग को बिल्कुल मत लेकर जाना। उसके बाद आती है हमारी गन। तो भाई अगर आप लोग मेरे से पूछोगे कि इस अपडेट के बाद सीएस रैंक के लिए बेस्ट शॉर्ट रेंज की गन कौन सी है, तो मैं सिर्फ एम टेन फोर्टीन का ही नाम लूंगा, क्योंकि इस अपडेट के बाद आप लोग एम टेन फोर्टीन को अपग्रेड भी कर सकते हो और अपग्रेड करने के बाद तो भाई ये एकदम अलग ही चलती है। तो इसीलिए इस अपडेट के बाद आप लोग ज्यादा से ज्यादा शॉर्ट रेंज में एम टेन फोर्टीन का ही यूज करना। नेक्स्ट जो चीज है वो है कि भाई अगर आप चाहो तो सीएस रैंक में आप लोग कैंपिंग करके भी काफी मैचेस जीत सकते हो, जैसे कि कोई स्नाइपर वगैरह लेके कहीं पे दूर बैठ जाओ, या फिर वुडपैकर या फिर ए सी एटी जैसी गन लेके कहीं छत वगैरह पे चढ़ जाओ और वहां से ताबड़तोड़ फायरिंग करने लग जाओ, या फिर अपने किसी भी एक दोस्त के साथ हर राउंड में पीछे से घूम कर जाओ और पीछे से जाके एक एक बंदे को भून दो। और आप हमेशा हर एक राउंड को ऐसे खेला करो जैसे कि वन we four खेल रहे हो, है ना। मतलब ऐसे सोच लिया करो कि भाई अगर मैं मर गया तो पक्का ही हार जाएंगे। और जब आप ऐसे सोच के हर एक राउंड को खेलोगे ना तो आपका गेम प्ले अपने आप ही नेक्स्ट लेवल का निकल के आएगा। और और भी बहुत सारी चीजें होती है जिनको अगर आप लोग सीएस रैंक में रश करते समय यूज करोगे तो आप लोग पक्का बंदों को मारोगे ही मारोगे। जैसे कि मैं एक एग्जांपल देता हूं कि जैसे मान लो कि आपके सामने ना कोई बंदा खड़ा है कवर के पीछे, है ना, और आपको दिख गया है कि वो आपकी साइड ना ग्रेनेड फेंकने की कोशिश कर रहा है, तो जैसे ही वो आपकी साइड ग्रेनेड की लोकेशन सेट कर रहा हो तो आप लोग उसी टाइम तुरंत उसके ऊपर रश कर दो, है ना। और जब आप लोग ऐसा कर दोगे तो वो बंदा एकदम से कंफ्यूज हो जाएगा, वो सोचेगा कि भाई ग्रेनेड फेंकूं या फिर ग्रेनेड को कैंसिल करूं या फिर ग्लू लगाऊं या फिर क्या करूं, है ना। तो आप लोग उस टाइम पे उसको बड़ी आसानी से मार दोगे। या फिर अगर आप किसी बंदे को नॉक कर देते हो तो उस टाइम पे उसको पूरा फिनिश मत किया करो, आप बस थोड़ा सा जाके कहीं पे छुप जाया करो, और जैसे ही उसका टीममेट उसको रिवाइव देने के लिए आएगा तो आप लोग थोड़ा सा ना एक सेकंड के लिए उसको रिवाइव होने देना, है ना, और तुरंत फिर एकदम से उसके ऊपर स्प्रे मार के उसको भी नॉक कर देना। लेकिन ये काम अगर आप लोग जल्दबाजी में करोगे तो जो अपोनेंट का बंदा रिवाइव देने आया होगा वो आपको भी नॉक कर देगा और अपने टीममेट को भी आपके सामने ही रिवाइव कर देगा और आपके ऊपर लोल इमोट भी मार के चले जाएंगे वो दोनों। और मैं बहुत बार देखता हूँ कि बहुत बंदे तो नॉक वाले बंदों को मारते मारते मर जाते हैं, मतलब किल कंफर्म करने के चक्कर में मर जाते हैं।
वो बस किसी एक बंदे को हेडशॉट मार के नॉक करते हैं और फिर पूरी दुनियादारी को भूल के उसको नॉक वाले को कंफर्म करने के पीछे लग जाते हैं और बगल से कोई एनिमी आके इनको मार देता है। तो ऐसा मत किया करो यार। और मैंने बहुत लोगों को एक और चीज करते हुए देखी है सीएस रैंक में, तो वो क्या करता है कि वो हर राउंड में ग्रेनेड तो खरीद लेते हैं लेकिन मैच में उसको फेंकते ही नहीं है, पता नहीं कौन से त्योहार के लिए बचा के रखते हैं। तो भाई अगर ग्रेनेड लेते हो तो उसको फेंक भी दिया करो।
बात तो सही है। <laughs>
और मैंने शुरुआत में आपको बोला था कि मैं आपको एक ऐसी सीक्रेट ट्रिक बताऊंगा कि जिससे कि सामने वाला बंदा आपको एक भी डैमेज नहीं दे पाएगा। तो वो ट्रिक ये है कि आप सीएस रैंक के हर मैच में जाके जोन में एलिमिनेट हो जाना, जिससे कि सामने वाला बंदा आपको एक भी डैमेज नहीं दे पाएगा।
ए, क्या कर रहा है अबे? क्या हो गया? लगता है भाई।
और हाँ, अगर आप में से किसी को भी मेरी गिल्ड में आना है ना, तो आप लोग सिंपली Instagram पे आओ, फॉलो करो और अपनी यूआईडी मुझे वहां पे मैसेज कर दो। मैं वहां से आपको सिंपली गिल्ड में या फिर फ्रेंड लिस्ट में तो ले ही लूंगा। लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन खोलते ही दिख जाएगा, तो इसीलिए जल्दी से आ जाओ। और यार इस वीडियो को बनाने में ना बहुत ज्यादा मेहनत लगी है, तो इसीलिए अगर आप बिना लाइक करे जाओगे तो यार बहुत बुरा लगेगा, तो इसीलिए एक लाइक कर देना और साथ ही में सब्सक्राइब भी कर देना। मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।